इंदौर भवरकुआ था ना शेतर स्तित देवी आहिल्या युनिवर्सिटी के आईएटी कैंपस में एम ब्लॉक के सामने अंधगती सिकार दोडा रहे चार यूवकोनों प्यून को ऐसी टक कर मारी कि वह उचल कर बोनट पर गिरा और सिर में गंभीर चोट लगने से उसकी मौके पर ही मौत हो गई प्यून की साथियों ने बताया कि आरूपे करीब सौ की स्वीट से कार दोडा रहे थी भवरकुआ पुलिस के अनुसार मृतक गणेश भैरवे 38 साल का था वह देवनगर न्यू पलासिय में रहता था कार जब कर यूबगों को पकड़ लिया गया है कार चौाला का सागर निवासी 20 वर्षिय वासु पिता रामकिशोर राठोर ने पुलस को बताया कि उसने यहाँ पर एडमिशन लिया है फीस भरने के लिए तीन साथियों के साथ सागर से कार चलाते हुआ आया था कैंपस में टर्न पर आसंतुलित हो गया ब्रेक लगाया लेकिन उसमें पाने की बॉटल फसने से नहीं लगा तो गलती से एक्सिलेटर दब गया इससे कार की स्पिटेज हो गई वह समल नहीं पाया और गणिश को टकर लगए जिससे उसकी मौके पर मौत हो गई कि अदर कि जाते समय उनको कुछ फाइल वाहिल देखे आ रहा है थे तो पीछे से वो गार्ण के अंदर की बात है अपालेच के अंदर तो पार वाले लगों ने उनको वहिया को पीछे से पचास्टों के स्पिट से उनको उड़ा तिया जबकि फुट पाट पर चल रहा थे इता है यह नियुक्त करता है नियुक्त को नियुक्त कोई भार से आए थे वह लड़का था जो पहले जिसे मिलने आए थे वह वह ही परता था क्या कुछ रेसिंग कर दे या मतलब कोज एक मुझ मस्ती में गाड़ी इतनी स्पिट में चला रहे थे कुछ पता लगा है कि जानकर के करा है बहुत स्पिट पेले धीरी थे और फिर एक दम स्पिट बढ़ ले गाड़ी की एक तम तेस्ट के भाईया को उच्छाल के ओपर और कुछ प्यूंते हों क्या नाम थान गा गोड़ेश भेर वे कौन थे कॉलेश की बात ही है आई एटी का अच्छा कौन को ने परिवार में इनके बड़ा भाई है माता पिता बड़े बाई है आपका नाम बतला मेरा नाम ललित नागर है आप कौन उनके में उनके मामा जी का को भी आपको दिखाया हमको दिखाया हमें फोटो भी निरम को अटारने निन नितिया हमको इस में उनके पास 10 पर एक्सिलेट नाम पूस जरिए रहा है लगी का अधी कि अजयु और ज़्या करे यह पार माची कि बात्य उनके इस आधागर ब्र धार जना ब्र फुर नामा